तो देखो गाइस हम इस पारसल को खोल रहे हैं तो पहले आपको ब्लेड लेनी जो इससे कट जाए बढ़िया तरीके से पारसल बाहर आ जाए जब भी आप चीज मगाए तो ऐसे बंदे से मगाए जो आपका पारसल टैम पर पोचा दे और कोई दिक्कत ना हो पारसल में आने म ठीक है गाइस पारसल बाहर ने बहुत बढ़िया तरीके से कर रखा है कोई दिक्कत नहीं होगी यह हमारा पारसल खुल चुका है अंदर एक टेप और लगी हुए है इसको भी हम काट देंगे बहुत अच्छी तरह की तरीके से भाई ने पारसल पेक करके बेजा है देखिए यह हमारी रिंग है जो अपने बच्चों के पैरों में डालेंगे ठीक है चोटे बच्चे है हमारे पास उनके पैरों में डालेंगे नमबर वाली रिंग इससे में पता रहेगी कौन से जोड का बच्चा है और यह मंगा है हमने जोड वाले का ऊत्रों के लिए ठीक है गाइस इससे हमाई जोड पैचानने में दिक्कत नहीं होगी कौन सी माधिन के साथ हमने लगा रखी है यह देखिया यह रिंग मगाई है हमने बाई से जोड़े वाले को उत्रों के लिए ठीक है तो आप भी चीज ऐसी मगाई जो यूनिक हो और उस बंदे से मगाई ज पास पोच गया पास दिनों में ठीक है और यह हमने मगाए एक बच्चों को भराने के लिए फीडर देखिया आप ठीक है गाइस यूनिक चीज है बढ़िया है कोई दिक्कत नहीं देखिया यह सारा समान हमने मगाए बाई से ठीक है ठीक है गाइस मिलते आप से नेक्स